अगले वीडियो में आप सभी को स्वागत है तो आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं मी एवन से कैसे आप बहतरीन इमेजस कैप्चर कर सकते हैं इसमें धेर सारे ऐसे options and features available हैं मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इसको utilize करके बहुत ही बहुत ही अच्छा capture कर सकते हैं इमेजस को तो चलिए देखते हैं मी एवन से कैसे capture करें अगर हमारे चैनल को नए है आप तो subscribe करके बने रही है और like होगे इस वीडियो को अगर आपको कुछ information मिलता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं मी एवन से कैसे आप awesome pictures capture कर सकते हैं तो दोस्तों जैसे ही आप camera icon को tap करते हैं तो यहीं default user interface मिलेगा आपको मी एवन में तो यहां पर ज्यादा कुछ नहीं सिर्फ एक portrait depth effect लाने के लिए यहां पर है इसके लिए around 2 meters तक होना चाहिए यहां पर आपको पताएगा और दिखाएगा कि depth कितना है कौन सा image sharp में है और कहां पर blur हो रहा है सिर्फ यहां से आप change कर सकते हैं I think already आपको पता ही है कि कैसे करना है वो सब तो next है यहां पर HDR off and on दिया है बस auto HDR नहीं इसमें लेकिन HDR क्यों यूज करते हैं देखें आपर अगर darker images है shadows में ठीक से दिखाएने देरा है clarity नहीं है तो आप क्या कर सकते है HDR को यूज करके shadows को boost कर सकते है वैसे ही brighter lit situation में आप highlights को compensate करके अच्छी तरह से evenly lit images को capture कर सकते है तो इसलिए HDR यूज होता है आप कभी भी off and on कर सकते है इसको तो यहां पर 1x है आप just tap and hold करेंगे तो digital zoom है up to 2x तक अच्छा quality का image आता है लेकिन उससे आप 10x पर भी जा सकते ह लेकिन इतना image quality में नहीं आता है क्योंकि वो actually pixel to pixel zoom कर रहा है ना कि वो sensor image sensor से zoom होता है तो इसलिए क्या कर सकते है आप 1x and 2x में अच्छा आता है you can take with 2x as well तो next यहां पर देखे options में जाएंगे इसे पहले यहां पर तो filters है आपको पता ही होगा कि कैसे filters live filters दिखाए देगा live यूज कर सकते हैं आप कोई भी filter को ऐसे आप मजा की तरह से pictures ले सकते हैं तो funny images यहां पर अगर आप options टैप करेंगे धेर सारे features options है मैं बता हूँगा कि कहां पर settings चेंज करना है आपको फुल वीडियो देखे आप नेक्स्ट यह वाला देखे square है अगर आप Instagram पर social media पर share करन चाहते हैं instantly और कहीं पर भी frame पर images लूज नहीं करना चाहते हैं तो जरूर one is to one ratio को use करके आप just capture करके instantly share कर सकते हैं images को बिना crop and edit किये next is straighten यह वाला देखे बहुत ही अच्छा है Xiaomi phones में available है दूसरे phones में नहीं मिलता है आपको बिल्कुल तो कैसे भी आप weird angle में पकड़िये व आपको हमेशा quality and as well as with proper proposition and composition आपको pictures देगा तो ऐसे आप हमेशा straighten को use करके capture की जिए बहुत ही अच्छा एंगल में pictures आपको जरूर मिलेगा तो next options में till shift till shift क्या करता है basically देखे यहां पर already आपको जैसे frame में देख सकते हैं सारा चीज background में blur करके आपको सिर्फ सेंटर में circle में जो है वहां पर sharp image आपको दिखाए दे रहा है अब इसको tap and hold करके कहीं पर भी move कर सकते हैं तो अगर subject यहां पर है और इतना सारा आप blur करना चाहते हैं तो ऐसे capture कर सकते हैं and even कहां चाहिए वहां move कर सकते हैं तो ऐसे आप इस circle को use कर सकते हैं यहां पर एक चोड़ा सा arrow है ज तो सारा focus मिलाके बाकी सब frame blur कर सकते हैं तो ऐसे आप tilt shift को use कर सकते हैं trial and error method आप करके देखिए बहुत ही अच्छा pictures आपको interesting perspective में आपको pictures हमेशा मिलेंगे यहां पर circle and parallel even आप अगर flowers capture कर रहे हैं तो circle पर tap करके सारा चीज़ blur कर सकते हैं जैसे portrait mode को use करते हैं वैसे ही इसको भी उज़ करके flowers को capture कर सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से next option यहां पर है manual देखिए यहां पर बहुत सरी interesting चीज़ options है आपको मैं बताऊंगा कि जल्दी जल्दी से क्या क्या change करना है तो पहला है lens wide and tele जैसे कि आपको पता ही है कि Xiaomi Mi A1 का सबसे खासियत feature यह है कि यहां प पर wide angle का lens है ही तो ऐसे आप देखिए जस्ट एक बार टेली पर tap करेंगे तो wide है तो wide अभी wide angle में देखे कितना wide आता है lens से and एक बार ऐसे ही tap करता हूं same location same point of view से देखे टेली में कितना zoom होता है और बिल्कुल quality images मिलेगा यह tap करके 1x2x zoom जो करते है वो वाला नहीं direct separate lens है इ आप टेली से capture करेंगे तो तो देखे यह की perspective से एक ही angle से कैसे टेली images आपको मिलता है और कैसे wide angle में capture कर सकते है तो ऐसे आप बहतरीन images ले सकते हैं दोनों camera lens को use करके तो next is select ISO ISO starting from 100 to 3200 तक जाता है तो यह ISO आप बिल्कुल auto पर छोड़ दीजे बहुत ही अच्छा work होता है Xiaomi Mi even में लेकिन आप क्या कर सकते हैं यहां पर अगर आप कुछ motion freeze करना चाहते हैं यहां पर subject अगर कोई person है कुछ दोड़ रहा है कुछ कर रहा है तो action को freeze करना चाहते है तो usually one by one thousand one by five hundred seconds पर रखना है लेकिन क्या होता है अगर आप auto ISO रखेंगे तो अच्छा भी आ सकता है कही बार darker images आ सकता है तो इसको आप ज्यादा ISO रखके compensate करके around 400-800 ISO रखके आप capture करके देखें बहुत ही बहुत ही brighter images आपको मिल सकता है और वैसे आप capture करके freeze भी कर सकते हैं कोई भी movements को अगर मान लिजे कुछ water का आप ले रहा है और silky smooth movement चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं यहा नहाँ पर 5 seconds, 2 seconds, 10 seconds का नहीं है shutter speed तो 1 by 15 से ही काम चलाना पड़ेगा तो इसके लिए आप ISO minimum रख दीजिए around 100 तो ऐसे आप बहुत ही अच्छा evenly lit images capture कर सकते हैं तो ऐसे आप इन दोनों combination को compensate करके use करके बहुत ही अच्छा images capture कर सकते हैं next one है focus, तो focus manually आप अगर flowers या फिर close up objects का capture करना चाहते हैं तो बिलकुल first mode पर first line blue पर छोड़ दीजिए वैसे आपको बहुत ही close up images का बहुत ही अच्छा मिलेगा देखे कितना close up image है अभी तो बहुत ही useful होगा यह अगर landscape का है तो आप around 75 तक रखेंगे तो बहुत ही sharp images across the board मि every single time sharper images आप ले सकते हैं तो ऐसे आप manually change करके भी बहुत ही अच्छा images बना सकते हैं next is white balance तो यहाँ पर देखे focus speaking off करके एक छोटा से दिखा़ दे रहा है यानि कि कहाँ पर focus हो रहा है अगर वो आप देखना चाहते है तो just enable कीजिए यहाँ पर आपको बताएगा कि across the board कितना image sharp है कहाँ पर sharpness हो रहा है मान लिजए अगर मैं इस focus को अभी change करता हूँ देखे कैसे focus speaking change होता है अभी मुझे बता रहा है कि यहाँ पर focus ज्यादा हो रहा है और यहाँ पर sharp है तो ऐसे even आप highlights भी blur हो रहा है करके दिखाए देगा तो ऐसे आप change करके determine करके देखे अभी य यहाँ पर dots है तो बिल्कुल totally frame in focus है अगर ज्यादा करता हूँ तो वो बहुत infinity तक चला गया यहाँ पर blur है वहाँ पर sharp है तो ऐसे आप compensate करके super sharp images ले सकते है तो ऐसे आप DSLR feature है यहाँ पर focus speaking on and off तो ऐसे आप utilize करके picture को capture कीजिए next time white balance तो auto white balance यहाँ पर white balance depending on the situation color and light अगर accurate colors नहीं मिल रहा है आपको तो आप यहाँ पर change करके बिल्कुल देखिए कौन सा color accurate दे रहा है तो तभी आप capture कर सकते है यहाँ पर एक awesome thing है देखे manual है tap करेंगे तो बिल्कुल numbers है तो lower the numbers जाएंगे बहाँ पर आपको cooler images मिलेगा वैसे ही अगर आप higher number पर जाएंगे तो warmer images मिल सकते हैं और पका color light का आप images को ले सकते हैं next time ht तो ht देखे क्या करता है बिल्कुल study रखना है आपको ht लेते वक्त क्यूंकि आप ht को हमेशा low light situation में use कीजिए ताकि बहुती sharp and good lighting images आपको मिलेगा तो ऐसे आप capture करेंगे तो वो multiple images capture करके stack करके बिल्कुल evenly lit images low light situation में आप को help होगा तो ऐसे आप ht को यूज कीजिए तो इतने सारे डेर सारे options है मीएवन में आप utilize करके hopefully अच्छा images लेंगे हमें comment section में बताइए कि आप कैसे images लिया है कैसे आपका image quality change हुआ है and one more thing important setting है मीएवन में change करने के लिए options पर जाएंगे तो यहाँ पर settings है तो settings पर tap करेंगे तो यहाँ पर देखे interesting चीज है तो save location info GPS tag करना चाहते है तो वो वाला camera sounds तो tap करेंगे तो जो sound आता है click का तो वो वाला enable disable है next time stamps अगर इतने बज़े इतने date पर मैंने picture किया है वो चाहते है आप photo पर तो इसको enable कर सकते है यहाँ पर grid lines तो professional के लिए grid lines hold करेंगे तो instantly सिर्फ एक second में around 10-15 images capture होगा तो कोई भी frame आप बिल्कुल मिस नहीं करेंगे वैसे आप utilize कर सकते है next picture quality हमेशा इसको high रखिए standard low बिल्कुल नहीं रखना है आपको नेक्स्ट है camera frame तो सिर्फ दो aspect ratio 4 is to 3 and 16 is to 9 बिल्कुल ज्यादा कुछ नहीं दिया है शामी नहीं यहाँ पर यूजल क्या होता है 8 Megapixel 12 Megapixel का ऐसे reduction होता है वहाँ पर resolution set करने के लिए तो यहाँ पर बिल्कुल नहीं है तो वैसे ही age and gender face detection on है तो face detection के अनुसार वो beautify on करेगा अगर ठीक से beautify effect नहीं मिल रहा है आपको तो आप बिल्कुल face detection को on करके आफ करके भी आप देख सकते हैं नेक्स्ट वालिम बटन्स function तो वालिम बटन को आप कस्टमाइज कर सकते हैं तो इसको अगर जूम के लिए यूज करना चाते हैं वालिम बटन्स तो ऐसे इसको रखके छोड़ सकते हैं तो बिल्कुल अच्छा क्वालिटी का इमेजस भी मिलेगा कहीं अगर कुछ light का variation होता है तो अच्छी तरह से वह compensate करेगा वैसे यह वाला बहुत ही इंट्रेस्टिंग मेतेड जो कहता है DSLR में होता है तो यहां पर frame average जैसे की नाम है अगर आ कैसे चेंज होता है आपका image and center weight जैसा की नाम है अगर street photography कर रहे है और center में ज्यादा subject है आपका तो center weight रखके आप capture कीजिए वैसे ही spot metering है अगर flowers का close-up subjects का ले रहे है तो हमेशा spot metering रखे वैसे आपको ज्यादा light भी मिलेगा और बहुत ही sharp images मिलेंगे तो यह तीनों आप जरूर चेंज करके every single time depending on the scene आप pictures को capture करके देखे और मुझे comment section में बताईए next contrast saturation sharpness जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते usually आपके mobile में normal रहता है तो पहले इसको change करके contrast को low बनाईए saturation को higher रखिए and sharpness को high तो ऐसे आप बहुत ही sharp images मिलता है आप try करके देखे और हमें बताईए वीडियो में वीडियो के comment section में की आपको कैसे images quality मिल रहे है तो इतने सारे settings है दोस्तों me1 में अगर आपको help हुआ होगा अगर कुछ information मिला इस वीडियो से तो जरूर लाइक कीजिए share कीजिए अपने friends के साथ support करने के लिए subscribe करके बने रही है मिलता हूं अगले वीडियो म हुआ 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 है